अगर आप भी चाहते हैं कि लोकल न्यूज का हर एक अपडेट आप तक लगातार पहुंचता रहे तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक लगातार पहुंचता रहे। तो दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं कि कटरा प्रखंड थाना क्षेत्र के बकुची बागमती लखनदई नदी के किनारे तेंदुआ दिखने से अफरा तफरी मच गया है। बकुची निवासी धर्मेंद्र कमती ने कहा कि दो तीन दिन से नदी के अगल बगल तेंदुआ को घूमते हुए देखा जा रहा है। इसकी सूचना वन विभाग को दे दिया गया है। वन विभाग प्रमंडल अधिकारी सुधीर कुमार कर्ण, रेंज ऑफिसर उपेंद्र कुमार सिंह, वनपाल सुरेश ठाकुर और वन रक्षक रामदेव यादव आदि लोग कटरा के बकुची पहुंचकर खोजबीन की। तेंदुआ नहीं मिल पाया, लेकिन तेंदुआ के पद चिन्ह के निशान वहां पे जरूर मिला है। दिन भर खोजबीन करने के बाद वन अधिकारी खाली पिंजरा लेकर वापस लौट गए। वन अधिकारी ने कहा कि अगले दिन फिर से खोजबीन किया जाएगा। वहीं तेंदुआ होने के खबर से क्षेत्र में भय और दहशत का माहौल बना हुआ है। एक वर्ष पूर्व भी कटरा के तेहवारा में तेंदुआ मिला था, जिसने लगभग दर्जनों लोगों को घायल कर दिया गया था। फिर उसे ग्रामीण के सहयोग से तेंदुआ को मार दिया गया था। कटरा प्रखंड के लोग अपने बच्चे और पशुओं को सुरक्षित जगह में रखने में जुट गए हैं, क्योंकि तेंदुआ से क्षेत्र में भय का माहौल बना हुआ है। देखिए अधिकारी क्या कहते हैं।
बोला गया है कि आप लोग सतर्क रहिए पगमार्क से पता लग रहा है कि यहाँ इस जंगल में जो है नदी के बाहर में 200 एकड़ के लगभग जो है जंगल है, विभिन्न प्रजाति का उसमें वृक्ष है जिसमें छुपे रहने का संभावना है पग मार्क के हिसाब।